मुझे अपनी अब जॉब छोड़ देनी चाहिए क्योंकि सिविल सर्विसेज में मेरा आगे जाके हो भी जाएगा या फिर नहीं होगा, मेरे कितने साल बर्बाद हो जाएँगे, ऐसा मेरे को कोई आइडिया नहीं था। मैंने कुछ इस तरह की स्ट्रैटेजीज यूज़ की थी, उससे मेरे मार्क्स इम्प्रूव हुए। आप अपने जॉब से बिल्कुल खुश नहीं लग रहे हैं, आपको बहुत फ्रस्ट्रेटिंग लग रहा है, आपको लग रहा है मंडे को तो मेरे को जाने का मन ही नहीं करता है। सो मैं ये ज़रूर बोलूँगा।
जिंदगी को देखें नए नजरिए से। जुड़िए जोश स्पीकर के साथ कॉल पर।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम Divyansh Singh है, मैं जयपुर राजस्थान से हूँ और इस साल सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन 2021 में मेरे रैंक 49th है। मेरा चाइल्डहुड पूरा का पूरा राजस्थान में ही बीता। मेरी फैमिली में मेरे फादर थे, वो स्टेट गवर्नमेंट में थे, इंजीनियर थे। मेरी मेरी मॉम हाउसवाइफ हैं और एक मेरी छोटी बहन भी है। सो पापा का ट्रांसफ़र होता रहता था तो हम लोग जाते रहते थे। मैं चूरू में रहा हूँ, मैं जयपुर में रहा हूँ, मैं सवाई माधोपुर में रहा हूँ, बांसवाड़ा में रहा हूँ। सो मिडिल क्लास फैमिली थी, जैसा होता है I guess बहुत सारे लोग रिलेट कर पा रहे होंगे इस लाइफ से। और हमेशा से जैसे मिडिल क्लास फैमिली में होता है कि दो ही ऑप्शंस होते हैं लोगों के पास, या तो आपको इंजीनियर बनना है या फिर आपको डॉक्टर बनना है। सो, और मेरा पर्टिकुलरली इंटरेस्ट भी था साइंस में, तो फिर मैंने Engineering की तरफ जाने का सोचा और फिर मैंने आईआईटी एग्ज़ामिनेशन दिया, वहाँ पे मैं सक्सेसफुल रहा। आ, मैंने IIT Delhi में एडमिशन लिया। मेरे को माइक्रोसॉफ्ट में as a software developer job मिली, जो कि फाइनली 2016 में मैंने ज्वाइन की। बाहर के पर्सपेक्टिव से तो ऐसे देखेंगे कि सब कुछ मेरे साथ बहुत अच्छा चल रहा है, आ, मेरे को बहुत अच्छी जॉब मिली हुई है, मेरी salary भी बहुत अच्छी है, मैं पढ़ा भी बहुत एलीट कॉलेज से हूँ, तो ऐसा लगेगा कि कुछ मेरे अंदर, मेरे करियर में कुछ इशू ही नहीं है। बट होता ऐसा है कि जब मैंने उस जॉब को जाके करने का देखा तो मुझे थोड़ी देर बाद ही रियलाइज़ हो गया कि जो सॉफ्टवेयर डेवलपर वाली और जो कोडिंग और प्रोग्रामिंग वाली जॉब है वो मेरे लिए है ही नहीं। मुझे एक साल के अंदर ही पता पड़ गया था कि इस तरह का काम मैं अपने 30-40 साल ज़िंदगी में नहीं कर पाऊँगा। मुझे अपनी जॉब बहुत ज़्यादा पसंद नहीं थी, ना ही मैं इसमें फ्यूचर देख पा रहा था। प्लस जो आगे की जो मेरी जर्नी थी वो भी मेरे को एग्जैक्टली क्लियर थी नहीं कि मुझे करना क्या है आगे जाके। मैंने इंटरनेट पे सर्च भी किया कि भाई how to find your passion, कैसे अपने पैशन को ढूंढूं, क्या करूं कि मुझे अपना पैशन मिल जाए, क्योंकि हमें भी यही फीड किया जाता है कि आप अपने पैशन को फॉलो करिए और अपने आप पैशन को ढूंढ लेंगे तो आपको काम करना नहीं पड़ेगा, और अगर आप अपने पैशन पे काम करेंगे तो ज़िंदगी बहुत आसान हो जाएगी। सो, मेरा भी यही माइंडसेट था कि भाई अब मैं कुछ और करने का सोच रहा हूँ तो चलो एक बार अपने पैशन को ढूंढ के देख लेता हूँ, उसी पे काम करके देख लेता हूँ। तो उसी टाइम मेरे एक दोस्त ने मुझे एक बहुत ही वंडरफुल बुक सजेस्ट करी, जो कि जो कि उसका टाइटल है so good that they can't ignore you, और वो लिखी है एक कंप्यूटर साइंस के प्रोफेसर ने, कॉल न्यूपोर्ट ने। मैं तो ये सोच रहा था कि मुझे अपना पैशन मिलेगा और फिर मैं वहाँ फिर खुश रहूँगा, बट जब मैंने उनकी बुक पढ़ी तो मुझे पता पड़ा ये बिल्कुल उल्टा है।
पहले आप हार्ड वर्क करेंगे, पहले आप अपने स्किल सेट बनाएंगे, पहले आप कॉम्पिटेंट होंगे किसी एरिया में, फिर आप जाके उस एरिया में पैशनेट होंगे। सो, उस बुक में तीन चीज़ों को बहुत क्लियरली आउटलाइन किया हुआ है और मेरे हिसाब से आप भी रिलेट करेंगे। तो तीन जो चीज़ें होती हैं बहुत इंपॉर्टेंट, वो होती हैं, पहली चीज़ तो होती है कि क्रिएटिविटी, तो आपकी जॉब आपको कितना क्रिएटिव होने का मौका दे रही है। दूसरी जॉब होती है, दूसरी चीज़ होती है कंट्रोल, कि आपकी जॉब आपको कितना कंट्रोल दे रही है, आप कितना ओन कर पा रहे हैं अपनी चीज़ों को, आप कितना पावर पे फील कर पा रहे हैं या फिर आप कितना ओनरशिप ले पा रहे हैं चीज़ों का। और तीसरी चीज़ होती है इम्पैक्ट। इम्पैक्ट होता है कि आपका काम का फाइनली लोगों पे, आपके क्लाइंट्स पे, आपके ऑर्गेनाइजेशन पे इम्पैक्ट क्या है। मुझे अपनी पर्सनालिटी को देखते हुए उस बुक के इनपुट्स के बाद और साथ-साथ में जो मैंने तीन चीज़ें आपको बताई, क्रिएटिविटी हो गया, कंट्रोल हो गया और उसके साथ-साथ में फाइनली इम्पैक्ट हो गया। तो मुझे लगता था कि सिविल सर्विसेज में ये तीनों चीज़ें मुझे मिल सकती हैं और एक बहुत ही यंग एज में मुझे मिल सकती हैं। सो फॉर एग्जांपल एक IAS Officer होते हैं, उनके पास क्रिएटिविटी भी होती है क्योंकि उनके पास बहुत इनिशिएटिव होता है चीज़ों को करने के लिए। सेकंड, कंट्रोल भी होता है क्योंकि आप डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन पे काफ़ी पावरफुल पोजीशंस पे हैं। और तीसरी चीज़ है आप इम्पैक्ट भी क्रिएट कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल डायरेक्ट इम्पैक्ट। तो इसके बाद फिर मैंने एक बहुत ही डिफिकल्ट सा डिसीजन लिया कि मुझे अपनी अब जॉब छोड़ देनी चाहिए क्योंकि मुझे अल्टीमेटली सिविल सर्विसेज की तरफ ही जाना है और जॉब के साथ सिविल सर्विसेज को मैनेज करना मेरे लिए डिफिकल्ट हो रहा था। तो फिर मैंने अपनी जॉब छोड़ी। But at the same time मैं ये बोलूँगा कि मैंने एक कोई रैश डिसीजन नहीं लिया था, मैंने बहुत ही कैलकुलेटेड सा डिसीजन लिया था। मैंने रिसर्च करी थी उस बारे में, मैंने अपनी फाइनेंशियल सेविंग्स को बनाया था, उसके साथ में लोगों से बात की थी और साथ-साथ में ऐसा बताया मैंने बुक्स पढ़ी थी और उसके बाद कहीं जाके मैंने एक ये कैलकुलेटेड सा डिसीजन लिया था। फिर यहाँ से मेरी सिविल सर्विसेज की जर्नी स्टार्ट होती है। 2018 में मेरा पहला अटेम्प्ट था। उसके साथ-साथ में मैंने भी वही किया जो और लोग करते हैं, मैंने बुक्स ली, टॉपर्स की वीडियोस देखी, अपने दोस्तों से गाइडेंस ली जो कि ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे थे सिविल सर्विसेज में। और प्रीलिम्स को उस टाइम बहुत ज़्यादा टाइम नहीं बचा था, सिर्फ 4-5 महीने ही बचे थे। तो मैंने अपना पूरा फोकस प्रीलिम्स पर लगाया और जितना भी हुआ मैंने दे दिया प्रीलिम्स को। 2018 में लकीली मैंने प्रीलिम्स क्लियर कर लिया। 2018 में मेरा मेंस नहीं हुआ क्योंकि उतना टाइम मेरे पास था ही नहीं, आ, और सिविल सर्विसेज के लिए ऑप्शनल भी प्रिपेयर करना पड़ता है, तो it requires a certain amount of time जो कि मेरे पास नहीं था। फिर 2019 में क्या हुआ कि 2019 में मेरे पास टाइम था, एक साल पूरा पूरा मुझे मिला, प्रीलिम्स भी हो गया, मेंस भी हो गया और फिर मैं इंटरव्यू तक गया और इंटरव्यू भी लकीली मैंने क्लियर कर लिया। एंड 2019 में मुझे आईआरएस सर्विस एलोकेट हो गई, इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज, और उस पर्टिकुलरली उसमें भी कस्टम्स एंड इनडायरेक्ट टैक्सेस, और मेरी रैंक थी 484।
तो ये 2019 का था, बट कहीं ना कहीं मैं IRS बनने के लिए नहीं सिविल सर्विसेज में आया था। मे, मेरा हमेशा से एम था कि मैं आईएएस बनूं। नो डाउट मैंने अपनी सर्विस को ज्वाइन किया एज अ बैकअप, क्योंकि एग्ज़ाम इतना सर्टेन है कि आपको पता नहीं है कि आगे क्या होगा। तो मैंने अपनी सर्विस को ज्वाइन ज़रूर किया, बट मैंने फिर एक साल का ईओएल ले लिया ताकि मैं आईएएस के लिए और attempts दे सकूँ। तो फिर मैंने अपना थर्ड अटैम्प्ट दिया, तो थर्ड अटैम्प्ट में मैं उतना लकी नहीं रहा, ऑल्दो मेरी रैंक आई, बट मुझे अगेन आईएएस नहीं मिला और कोई सर्विस अलोकेट हुई नहीं। बट फिर मैंने 2021 में मैं बहुत ही ज़्यादा थर्ड अटैम्प्ट के बाद आप कह सकते हैं डिसअपॉइंटेड था खुद से, कहीं ना कहीं था ही कि भाई एक बार एक और बार ट्राई कर लेते हैं, this would be my last attempt और इस बार प्रॉपरली पढ़ के आईएएस के लिए ही ट्राई करते हैं। अब मैंने तीन attempts में पहले ही दे चुका था, अब 2021 का अटैम्प्ट था, तो मैंने ये डिसाइड कर लिया था कि भाई this would be my fourth attempt and उससे ज़्यादा मैं और attempts नहीं दूंगा। तो मैंने इस माइंड माइंडसेट के साथ मैंने अपनी प्रिपरेशन की थी 2021 की। और हुआ क्या था, बिकॉज ऑफ कोविड 2020 के रिजल्ट्स काफ़ी डिलेड होके आए थे, सो मेरे पास बहुत ज़्यादा समय भी नहीं था ये सोचने का और करने का, और मुझे एकदम से प्रिपरेशन के लिए लगना पड़ा था 2021 में। सो 2021 में एक तो मैंने थोड़ी इंटेंसिटी ज़रूर बढ़ाई थी अपने प्रिपरेशन की, और साथ-साथ में एक मैंने बहुत ज़्यादा अपने, जैसे मैंने बताया, टेस्ट सीरीज़ पर रिलाई किया था, शॉर्ट नोट्स पर रिलाई किया था, थोड़े लो हैंगिंग फ्रूट्स मैंने ट्राई किए थे एनालिसिस करके कि मैं वहाँ पे अच्छा कर सकूँ, वहाँ पे मार्क्स ज़्यादा ला सकूँ। तो मैंने कुछ इस तरह की स्ट्रैटेजीज़ यूज़ की थी, उससे मेरे मार्क्स इम्प्रूव हुए। जीएस में भी कुछ मेरे मार्क्स इंप्रूव हुए, ऑप्शनल में मेरे में कुछ मार्क्स इंप्रूव हुए। So and because of the combined effect जो कि आया, तो मेरी रैंक इस बार इंप्रूव होकर फोर्टी नाइन्थ हो गई। और इस बार I am hoping कि मुझे इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस मिल जाएगा, जो कि जो कि जिसका एम मैं लेके चला था 2018 में। ऑल्दो बहुत टाइम बीत चुका है, बट अब सिंस ऐसी ही जर्नी होती है कि पहले आपको वो चीज़ नहीं मिलती जो आप चाहते हैं, फिर आपको उसमें और एफर्ट लगाना पड़ता है। हो सकता है कि बीच में बहुत सारे डिसअपॉइंटमेंट्स भी आएंगे, और फिर आपको फाइनली अगर आप लगे रहेंगे, आप उसी डायरेक्शन में कंटिन्यू काम करते रहेंगे, तो कभी ना कभी वो चीज़ आपकी जाके हो जाएगी। सो, मैंने जो लर्न किया है अपनी जर्नी से, वो यही लर्न किया है कि अपने आप को कभी आप किसी मोल्ड में मत डाल के रखिए कि मैं यही काम करूँगा या फिर मैं यही काम करूँगी। आपके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं और हमेशा एक कॉन्फिडेंट रहिए, क्योंकि मैंने तो इतनी स्ट्रीम्स चेंज की हैं। पहले मैंने फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स पढ़ा, फिर मैंने कंप्यूटर साइंस पढ़ा, फिर मैंने जीएस पढ़ा, अभी मैं IRS में टैक्सेशन पढ़ रहा हूँ, फिर थोड़े टाइम में जाकर मैं एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में लॉज और एडमिनिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग पढ़ूंगा। और मैंने एक ही चीज़ रियलाइज़ की है कि अगर आप किसी चीज़ को बहुत डिलीजेंटली कर रहे हैं, बहुत प्रॉपरली अपना दिल लगा के कर रहे हैं, तो वो हो जाती है। भले ही आपका बैकग्राउंड पहले कुछ भी रहा हो, कैसा भी रहा हो, अगर आप उस चीज़ को प्रॉपरली करेंगे तो फाइनली हो जाएगी। ऐसा मत सोचिए कि मेरे को तो बहुत काम करना पड़ेगा या फिर मेरे को तो बहुत ज़्यादा एफर्ट डालने पड़ेंगे। मे बी आपको एफर्ट डालने पड़े, पर ऐसा नहीं होगा कि आप कभी सक्सेसफुल नहीं हो सकते।
लास्ट में मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि अगर आप अपने जॉब में स्टक फील कर रहे हैं, आपको लग रहा है कि ये जॉब आपके लिए नहीं है, आपको कुछ चेंज करने की ज़रूरत है, आप अपने जॉब से बिल्कुल खुश नहीं लग रहे हैं, आपको बहुत फ्रस्ट्रेटिंग लग रहा है, आपको लग रहा है मंडे को तो मेरे को जाने का मन ही नहीं करता है। सो मैं ये ज़रूर बोलूँगा, अभी आप यंग हैं, बहुत सारे लोग ये होंगे वो ट्वेंटी से थर्टी के बीच वाले लोग होंगे जो देख रहे होंगे इस वीडियो को, तो एक बार एक्सप्लोर करके देखिए, क्योंकि एक्सप्लोर करने में कहीं कोई दिक्कत नहीं है। और हमेशा अपने पे थोड़ा कॉन्फिडेंस रखिए, कैलकुलेटेड डिसीजन लीजिए, जैसे मैंने ट्राई किया था, लोगों से बात करिए, थोड़ी अपनी सेविंग्स बनाइए, और फिर अगर आपको जो भी चेंज चाहिए, जो भी आपको डायरेक्शन सही लगती है, वहाँ पे उसकी तरफ चले जाइए, एक प्लंज ले लीजिए, क्योंकि अगर आप अभी नहीं करेंगे तो फिर आपको आगे जाके हो सकता है मौका ना मिले। और, और ऐसा भी नहीं है कि आप पे पोटेंशियल नहीं है। बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि जब वो ढंग से काम नहीं कर पा रहे हैं तो उनमें पोटेंशियल नहीं है, उनका कॉन्फिडेंस लो हो जाता है। तो मैं बार-बार ये कहूँगा कि ऐसा कुछ नहीं होता कि आप में पोटेंशियल नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। हो सकता है आप जो काम कर रहे हैं वो उस काम के लिए आप बने ही नहीं है, आप ऐसा काम कर रहे हैं जो कि आपकी पर्सनैलिटी को सूट ही नहीं करता। तो ऑप्शन आपके पास सिर्फ एक्सप्लोरेशन का ही है। पैशन तो देखिए ऐसा है कि पैशन तो आपके बहुत सारे हो सकते हैं और ज़रूरत नहीं है कि आप जो पैशन वाली चीज़ करें वो आपको आगे जाके काम भी आए या आपको बहुत ज़्यादा पसंद भी आए। तो बट स्टिल मैं ये ज़रूर कहूँगा कि आप एक चेंज की तरफ तो लीजिए, एक चेंज तो लेके देखिए। हमारी जो एज होती है ट्वेंटी से थर्टी, ये इसमें हम बहुत एनर्जेटिक होते हैं, हम अपने करियर को चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे हमारे कोई फैम-, फैमिली के भी कंस्ट्रेंट्स कम होते हैं, उसके साथ साथ में हम अपनी फाइनेंशियल सेविंग्स भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे अगर कोई ट्रांजिशन लाना आसान होता है, एक बार आप थर्टी थर्टी फाइव के ऊपर चले जाएंगे तो फिर वो चीज़ें थोड़ी मुश्किल हो जाएंगी। आपको तीस चालीस साल काम करना है, आठ घंटे काम करना है, तो one third of your life जो सिर्फ काम में चली जाएगी। तो इंश्योर, प्लीज़ इंश्योर करिए कि आप जो भी काम कर रहे हैं उसमें आप एटलीस्ट खुश हों, उसमें आप कुछ कंट्रीब्यूट कर सके वर्ल्ड को, और साथ साथ में एक प्रॉपर अपना करियर बना सके। और लास्टली मैं एक बहुत ही अच्छी कोट के साथ एंड करना चाहूँगा। ये कोट है जिम रॉन की, और उन्होंने का, क्या कहा था कि लाइफ में दो ही तरह के पेन होते हैं, एक होता है कि द पेन ऑफ रिग्रेट और दूसरा होता है द पेन ऑफ डिसिप्लिन. और जो पहला पेन होता है डिसिप्लिन वाला, वो आउंसेज में वे करता है, और जो रिग्रेट वाला पेन होता है वो टन में वे करता है। क्योंकि एक बार आपने अभी स्टेप्स नहीं लिए तो आप ज़िंदगी भर रिग्रेट करते रहेंगे, बट अगर आपने अभी कोई नया इनिशिएटिव लिया, कोई चेंज किया, तो आपको क्या करना है, आपको डिसिप्लिन रह के पढ़ाई करनी है, जैसे मेरे केस में, या फिर आप, आपने कोई और करियर ऑप्शन लिया तो आपको डिसिप्लिन रह के वहाँ काम करना है। तो वो कितने दिन रहेगा, एक साल, दो साल, और उसको आप इजीली मैनेज कर सकते हैं। सो रिग्रेट वाली लाइफ मत जिए, एक ऐसी लाइफ जिए जिसको आप जाके फाइनली अपने डेथ बेड पे जहाँ आप जाके बहुत प्राउड होंगे। Thank you everyone, thank you very much. Hello everyone, मैं दिव्यांश। सिंस काफ़ी रिक्वेस्ट आई हैं regarding UPSC civil services preparation को लेके, सो हम लोग एक सेशन प्लान कर रहे थे जिसकी डिटेल्स या तो आपको कमेंट सेक्शन या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you and I hope you have a nice day.